दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी चीज़ आपसे बताना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा चल रही है और आगे भी चलने वाली है। तो अभी तक रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा में जितने भी प्रश्न सामान्य ज्ञान से पूछे गए हैं या फिर जो भी इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिए हैं। आप एक एक करके उनको जरूर देख लें। ये सारे प्रश्न आपको 15 लेक्चर में मिल जाएंगे, जिनमें से वो सभी प्रश्न होंगे जो अभी तक परीक्षा में पूछे गए हैं और जो भी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आने वाली परीक्षा में। तो आप लोग ये 15 लेक्चर जरूर देख लें, क्योंकि प्रश्न लगातार रिपीट हो रहे हैं सारे के सारे शिफ्ट में। इनको अगर आप देखते हैं तो आपकी अगर आगामी परीक्षा है तो आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। आपको ये सारे के सारे प्रश्न फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएंगे। आप एक एक करके सभी को जरूर देख लें।
दोस्तों, अगर आपको चाहिए railway, police, UP triple S C, SSC, bank या फिर किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल, तो आप एक काम तुरंत कर लीजिए। आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Unacademy का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। आपको जिस प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल चाहिए आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको railway, UP triple S C, SSC की लाइव क्लास भी प्रोवाइड कराई जाएंगी।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। बात करेंगे रेलवे में आने वाली 6000 नई भर्तियों के बारे में। इसके बारे में आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम यहाँ पर आपको लगातार रेलवे ग्रुप डी परीक्षा संबंधी सबसे तेज अपडेट देते हैं। कोई भी न्यूज़, कोई भी नोटिफिकेशन आता है आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं। तो बड़ी खबर ये आ रही, बहाल होंगे 6000 टीटी। आप देख सकते हैं खबर है हिंदुस्तान की, रेलवे 6000 नए टिकट निरीक्षक बहाल करेगा। 16 रेलवे जोन के लिए यह योजना बनाई जा रही है। पहले चरण में 3000 नए टिकट निरीक्षक की बहाली का आदेश हुआ है। अन्य 3000 टिकट निरीक्षक की बहाली प्रक्रिया इसके बाद शुरू होगी। इसमें टाटा नगर स्टेशन व दक्षिण पूर्व जोन में सभी मंडल, चक्रधरपुर रांची, खड़गपुर आंध्रा को नए टिकट निरीक्षक मिलेंगे, जो all India national ticket checking staff organisation के आंदोलन के संभव हो पाया है। रेलवे 2013 में विभागीय परीक्षा मंडल से जोन स्तर पर टीटी के खाली पद को भर रहा है। ट्रेन बड़े टिकट निरीक्षक नहीं। All India national ticket checking staff organisation के चक्रधरपुरम मंडल सचिव आनंद मिश्रा ने बताया कि ट्रेनें हर वर्ष बढ़ जाती हैं, लेकिन जांच कर्मियों की संख्या नहीं बढ़ती। इसमें सभी जोन में आज क्षमता से कम 35 के बदले उनतीस हज़ार टिकट निरीक्षक काम कर रहे हैं। जांच में सख्ती, टिकट निरीक्षकों की संख्या बढ़ने पर ट्रेनों की जांच में सख्ती आएगी। इससे रेलवे का राजस्व बढ़ेगा और यात्रियों को सहूलियत मिलेगी। तो बड़ी खबर ये आ रही है, आप देख सकते हैं कि 6000 टीटीई भर्ती होंगे, जिससे रेलवे को बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। और, और आप में से जो लोग इंतजार कर रहे थे इस भर्ती का, उनका इंतजार भी पूरा होने वाला है। अच्छी खबर यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, चक्रधरपुर मंडल व जोन में है क्षमता से कम टिकट निरीक्षक, साढ़े आठ हज़ार ट्रेनों के जांच के लिए सिर्फ उनतीस हज़ार टीटीई। तो छः हज़ार पदों पर भर्ती आपका इंतजार कर रही है। जल्द इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आएगा और इसके लिए आवेदन शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।